नमस्कार, आप देख रहे हैं NewzWorld India और मैं हूं आपके साथ काविंद्र चौहान। चलिए शुरुआत करते हैं यूपी फटाफट की। रामपुर में आज मृतक नवरीत सिंह को इंसाफ दिलाने के लिए डिबाडिबा गांव से एक मार्च निकाला गया। इसमें सैकड़ों गाड़ियों के जरिए उत्तराखंड और रामपुर जिले से लोग मार्च में शामिल हुए। मार्च में शामिल लोग दिल्ली गाजीपुर बॉर्डर पर पहुंच अपनी बात रखेंगे। ये लोग नवरीत की मौत की जांच कराने की मांग कर रहे हैं। नवरीत बीते 26 जनवरी को किसान आंदोलन में भाग लेने के लिए दिल्ली गए थे, जहां हिंसा के दौरान उनकी मौत हो गई। बलिया में किसान धान क्रय केंद्र पर धान खरीद न होने से आक्रोशित किसानों ने राजकीय धान क्रय केंद्र सिकंदरपुर में अपनी सैकड़ों कुंतल धान जला दी। क्रय केंद्र की प्रभारी प्रेमलता सिंह से नाराज हैं यहां के किसान। किसानों का कहना है कि पिछले एक महीने से किसान यहां चक्कर लगा रहे हैं, मगर उनकी धान नहीं खरीदी जा रही और क्रय केंद्र पर हमेशा तालाबंदी रहती है, जिससे आज वह पीड़ित होकर क्रय केंद्र के सामने ही अपनी फसल जला रहे हैं। लखनऊ से बजरंग दल की गुंडागर्दी की तस्वीरें सामने आई हैं, जहां परिवर्तन चौक स्थित बेगम हजरत महल पार्क के बाहर पहुंचे बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने पहले तो अपनी लाठियों को तेल पिलाया। जब लाठी में तेल पिलाने का कार्यक्रम खत्म हो गया तो मोरल पुलिसिंग की साल दर साल नई इबारत लिखने वाले ये लोग पार्क के अंदर पहुंच गए और लग गए प्रेमी जोड़ों को धमकाने। कौशांबी जिले में सिराथू तहसील के कड़ा में लगने वाला सालाना उर्स आज से शुरू हो गया है। ख्वाजा कड़क शाह अब्दाल का 726वां सालाना उर्स को आज से आगाज हो गया है। यह उर्स 16 फरवरी तक चलेगा। इस उर्स को लेकर तैयारियां जोरों पर शुरू है। प्रशासन द्वारा सुरक्षा व्यवस्था के इंतजाम किए गए हैं। साथ ही कोविड 19 के नियमों का पालन करते हुए उर्स मनाया जाएगा। कानपुर की जूही थाना पुलिस और जुआरियों से गठजोड़ का एक वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें जुए की सूचना पर जूही थाना पुलिस फड़ पर छापेमारी करनी पहुंची थी, मगर पुलिस ने जुआरियों को अपने आने का संकेत पहले ही सायरन बजाकर दे दिया। वहीं पुलिस का सायरन बजता सुन जुआरियों में अफरा तफरी मच गई और जुआरी भागते नजर आए, लेकिन जुआ पकड़ने गई पुलिस जुए की फड़ पर काफी देर तक नहीं पहुंची। वहीं जब सभी जुआरी मौके से भाग निकले तो पुलिस फड़ पर पहुंची, जहां पुलिस खाली हाथ ही वापस लौट आई। फर्रुखाबाद में किसान बिल वापस लेने को लेकर किसान पंचायत का आयोजन किया गया। इसमें पूर्व विदेश मंत्री सलमान खुर्शीद व राकेश सचान शामिल होने के लिए पहुंचे। फर्रुखाबाद के सोता बहादुरपुर गांव में किसान बिल वापस लेने समेत सरकार की नीतियों के खिलाफ किसान पंचायत का आयोजन किया गया है। प्रतापगढ़ में भंगवा चौकी से सटी शराब की दुकान में चोरी का मामला सामने आया है। शराब की दुकान से चोर नकदी समेत लाखों का सामान चुरा ले गए। चोर लोहे की जाली व दरवाजा तोड़कर दुकान के अंदर घुसे और चोरी की घटना को अंजाम देकर आराम से फरार हो गए। दुकान के सामने चोरों के हाथ और पैर के निशान भी मिले हैं। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। ललितपुर के तालबेहट क्षेत्र में कुआं गहरीकरण के दौरान जुगाड़ मशीन सहित तीन मजदूर कुएं में गिर गए, जिसमें दबकर एक मजदूर हरकिशन कुशवाहा की दर्दनाक मौत हो गई। वहीं दो मजदूर नारायण और संतोष गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं। घायल मजदूरों को प्राथमिक उपचार के बाद झांसी रेफर कर दिया गया है।
आज पुलवामा हमले की दूसरी बरसी है और इस मौके पर शामली में पुलवामा हमले में शहीद हुए अमित कोरी की प्रतिमा का अनावरण Uttarpradesh सरकार के कैबिनेट मंत्री सुरेश राणा ने किया। इस दौरान जिलाधिकारी शामली जसजीत कौर, एसपी शामली सुकीर्ति माधव व अन्य लोग मौजूद रहे। कार्यक्रम के दौरान कैबिनेट मंत्री ने घोषणा करते हुए शामली के दो मार्ग के नाम शहीद अमित कोरी और प्रदीप प्रजापति के नाम पर रखे जाएंगे, ऐसा उन्होंने घोषणा में कहा और उन मार्गों को दोनों शहीदों के नाम से ही जाना जाएगा। दिल्ली के मंगोलपुरी इलाके में हुई बजरंग दल के कार्यकर्ता रिंकू बजरंगी की हत्या के विरोध में आज बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने बिजनौर में सड़क पर उतरकर प्रदर्शन किया। बजरंग दल और विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता प्रदर्शन करते हुए कलेक्ट्रेट परिसर पहुंचे, जहां उन्होंने रिंकू बजरंगी के हत्यारों को फांसी देने और रिंकू बजरंगी के परिजनों को आर्थिक सहायता देने की मांग की। कार्यकर्ताओं ने राष्ट्रपति के नाम संबोधित ज्ञापन अतिरिक्त मजिस्ट्रेट बिजनौर को भी सौंपा है। इटावा के निगोह गांव में थाना एकदल पुलिस और क्राइम ब्रांच की टीम ने कार्रवाई करते हुए अवैध असलाह फैक्ट्री का भंडाफोड़ किया है। पुलिस ने असलाह बनाकर बेचने वाले गिरोह के तीन सदस्यों को गिरफ्तार कर फैक्ट्री से आठ तमंचे, तीन सौ पंद्रह बोर, एक अधिया, एक देसी रिवॉल्वर, एक बंदूक समेत कई बने अधबने असलाह और हथियार बनाने वाला सामान बरामद किया है। वहीं एसएसपी आकाश तोमर ने फैक्ट्री का खुलासा करने वाली टीम को पच्चीस हजार रुपए नगद पुरस्कार देकर सम्मानित किया है। हरदोई के कोतवाली देहात थाना इलाके के सीतापुर मार्ग पर बंजर बाबा के पास कोहरे की धुंध में आमने सामने से आ रही दो रोडवेज बस आपस में टकरा गई। दोनों ही बसों में यात्री सवार थे। गनीमत रही कि सभी यात्री सुरक्षित बच गए हैं। हालांकि टक्कर से दोनों बसों के चालकों को चोटें आई हैं। ग्रामीणों व एम्बुलेंस की मदद से घायल बस चालकों को जिला अस्पताल में उपचार के लिए भर्ती कराया गया है। गोरखपुर में नवागत एडीजी ने स्वच्छता का संदेश दिया है और जल शक्ति मिशन, नारी शक्ति और स्वच्छ भारत का अभियान चलाया। एडीजी जोन के नेतृत्व में आईजी और जिले के अधिकारियों ने श्रमदान किया है। वहीं महिला व पुरुष रिक्रूटर्स के साथ एडीजी ने स्वच्छता अभियान चलाया है और रामगढ़ ताल के नौकायन के किनारे तीन किलोमीटर तक साफ सफाई भी की गई। वहीं एडीजी को साफ सफाई करते देख लोगों ने पुलिस की सराहना की है। गोंडा में बच्चों से बाल मजदूरी कराई जा रही है, जिसका वीडियो अब वायरल हो गया है। वीडियो में छोटे-छोटे बच्चे भारी बोझ उठाते दिख रहे हैं। स्कूल परिसर में ट्रक पर आए इस भारी सामान को बच्चों से उठवाया जा रहा है और ये तस्वीरें उसी स्कूल की हैं जहां कुछ दिनों पहले बच्चों से हरे पेड़ कटवाए गए थे। खंड शिक्षा अधिकारी पूरे मामले पर अभी तक मौन बने हुए हैं। बांदा में हाई टेंशन तार की चपेट में आने से चार मजदूर बुरी तरह झुलस गए। चारों को आनन फानन में जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया। मटौन थाना क्षेत्र के भूरागढ़ में बोरिंग के वक्त पूरा हादसा हुआ है। इनमें से तीन की हालत नाजुक बताई जा रही है। संभल के रजपुरा ब्लॉक मुख्यालय पर मीडिया एसोसिएशन के पदाधिकारियों ने पुलवामा हमले की दूसरी बरसी पर शहीदों को श्रद्धांजलि दी है। यहां जिले के पत्रकारों ने ब्लॉक मुख्यालय पर एकत्रित होकर शहीदों की शहादत को नमन किया, साथ ही दो मिनट का मौन रख उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। वक्ताओं ने कहा कि शहीदों की शहादत को कभी भुलाया नहीं जा सकता। हम रात को अपने घरों में आराम से सोते हैं तो इसका श्रेय देश के जवानों को जाता है।
तो फिलहाल के लिए यूपी फटाफट में इतना ही। बाकी देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप बने रहिए News World India के साथ। धन्यवाद।